नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मज़े में ही होंगे। दोस्तों, आज की वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है। एंड दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं 10 स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीज़ें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी हैं, साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं 10 स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से हैं 10 स्टॉक्स जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है वेदांता लिमिटेड एंड कंपनी का current stock price currently three hundred and ten rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया 17.5 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है seven N R retail and company का current stock price currently one point two one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 5 स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपके 5 स्टॉक्स 6 स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। दोस्तों, अगले स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को EDELWEISS के बारे में बताना चाहता हूं। दोस्तों, अगर आप EDELWEISS के अंदर में अपना डीमैट अकाउंट ओपन करते हो एंड साथ ही साथ में इनका लाइट प्लान ले लेते हो, तो यहाँ पे आप जितने भी ट्रांजैक्शंस कर लो, बेशक वो हो गई डिलीवरी में, कमोडिटीज में, इक्विटी में, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में, तो यहाँ पे आपको सिर्फ टेन रुपीज पर ऑर्डर के हिसाब से देना होगा। एंड ये सिर्फ फ्लैट फीस है टेन रुपीज की, आप जितने मर्जी ऑर्डर कर लो, आपकी पर ऑर्डर की जो यहाँ पे ब्रोकरेज होगी वो टेन रुपीज से एक्सीड नहीं करेगी अगर आप इनका लाइट प्लान ले लेते हो। साथ ही साथ में अगर हम बात करें यहाँ पे डीमैट अकाउंट ओपनिंग चार्जेस की, तो अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से यहाँ पे डीमैट अकाउंट अपना ओपन करते हो तो यहाँ पे आपको जो डीमैट अकाउंट ओपनिंग चार्जेस हैं वो एकदम जीरो होंगे, मतलब आपको डीमैट अकाउंट ओपन करते वक्त एक भी रुपीस चार्ज नहीं देना है। साथ ही साथ में अगर हम बात करें ट्रेडिंग अकाउंट की, तो यहाँ पे आप जीरो चार्जेस पे अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड ट्रेडिंग अकाउंट की जो यहाँ पे एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस है वो भी जीरो है, मतलब लाइफ टाइम के लिए आपका ट्रेडिंग अकाउंट एकदम फ्री है। हाँ, जो यहाँ पे आपका डीमैट अकाउंट होगा उसको यहाँ पे आपको annual maintenance charge five hundred rupees देना होगा, बट फर्स्ट ईयर जो आपका रहने वाला है वो फर्स्ट ईयर एकदम फ्री रहेगा। सेकंड ईयर से आपको एनुअली फाइव हंड्रेड रुपीज़ देना होगा अपने डीमैट अकाउंट पे एज अ मेंटेनेंस चार्ज। तो अभी वेट क्या कर रहे हो आप, EDELWEISS की यहाँ पे अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है एल्स्टोन टेक्सटाइल एंड कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस करंटली two hundred and eighty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करी है। stock bonus अनाउंस किया नाइन इस टू वन के रेशियो से जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको नौ स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड कंपनी ने यहाँ पे साथ ही साथ में stock split अनाउंस किया वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। टोटल अगर हम इन दोनों रेशियोज को कंबाइन कर दे तो अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो टोटली आपका एक स्टॉक सौ स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock bonus and stock split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्टीन ऑफ दिसंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus and stock split का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि थर्टीन ऑफ दिसंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है हिंदुस्तान जिंक एंड कंपनी का current stock price currently three hundred and nineteen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया fifteen point five rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Gujarat Themis Biosyn and company का current stock price currently eight hundred and forty four rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया four point four rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फर्स्ट ऑफ दिसंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फर्स्ट ऑफ दिसंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सोम डिस्टिलर्स एंड कंपनी का current stock price currently one hundred and seventeen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया zero point two five rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेकंड ऑफ दिसंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सेकंड ऑफ दिसंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है नवोदय एंटरप्राइजेस एंड कंपनी का current stock price currently nine point three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को इसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है पंचशील ऑर्गेनिक्स एंड कंपनी का current stock price currently three hundred and eleven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया zero point eight rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेकंड ऑफ दिसंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सेकंड ऑफ दिसंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है family care hospital and company का current stock price currently fourteen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया zero point zero five rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा।
चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है कॉमर्शियल सिन बैग्स एंड कंपनी का current stock price currently three hundred and seventy seven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको दो स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक तीन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock bonus को लेने की जो एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके stock bonus का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर इतना यही दस स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसी stockmarket से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.